हेलो बच्चों, my name is Madhu Bhalla, मैं आपकी साइंस टीचर। मैंने ये वाला चैप्टर है the study of gas law, the study of gas law, इसका फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी जो है अपलोडेड है। जिन बच्चों ने नहीं देखा आप उसको पहले देखिए और उसके बाद जो है इसको आगे कंटिन्यू कीजिए, ठीक है। सबसे पहले है इसमें कि गैस लॉ के बारे में डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में। गैस लॉ, गैस लॉ को और boyle's law को डिस्कस करूँगी और साथ में इसके जो है ग्राफ के बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, लेट्स स्टार्ट नाउ। सबसे पहले है कि जो बिहे-, फिजिकल बिहेवियर है, जहाँ बिहेवियर ऑफ गैसेस हैं, पहले गैस लॉ के लिए लिखो the behaviour, the behaviour, behaviour of a gas under known condition. आपको कुछ कंडीशंस गिवन होंगी, कंडीशंस मतलब वो प्रेशर हो सकता है, प्रेशर, वॉल्यूम और temperature, temperature, temperature is described by law. ये तो आपके इसकी डेफिनेशन हो गई, known as, known as gas law, मतलब जिसमें जो है जो बिहेवियर ऑफ गैस है, मतलब उसमें आपको कुछ स्टैंडर्ड कंडीशंस होती हैं जैसे प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर, तो ये जो है गैस लॉ को डिफाइन करता है। तो जैसे सबसे पहले हम जो है इसकी मेजरेबल क्वांटिटी के बारे में बात करेंगे, ठीक है। जैसे सिंपल सा है कि जितनी भी गैसेस हैं, all gases, all gases show similar in physical behaviour, उनका जो फिजिकल बिहेवियर होता है वो सेम होता है, फिजिकल बिहेवियर, क्योंकि अगर वो एक्सपैंड करती हैं गैसेस, आपको पता है कि गैसेस के मॉलिक्यूल में काफ़ी डिस्टेंस होता है, अगर आप इसको जो है ऐसे खुली छोड़ देते हैं तो जितना उसको वॉल्यूम मिलता है वो एक्सपैंड करती हैं। तो कहने का मतलब है कि जितनी भी गैसेस हैं show similar in a physical behaviour, they expand, they expand and contract.
contract, they expand and uh, correct, uh, contract equally under equally under pressure and temperature. कहने का मतलब है कि अगर आप कोई भी गैस को खुला छोड़ते हो, जितनी भी गैसेज हैं, कोई भी गैस हो, तो वो सिमिलर फिजिकल बिहेवियर शो करती हैं, ठीक है। मतलब प्रेशर और टेम्परेचर के ऊपर भी डिपेंडेंट होती हैं और ये जो है एक्सपेंड करती हैं और कॉन्ट्रैक्ट करती हैं equal under pressure and temperature. सबसे पहले हम बात करेंगे मेजरेबल क्वांटिटी ऑफ, लिखो मेजरेबल, मेजरेबल प्रॉपर्टी ऑफ, ये आपको न्यूमेरिकल में हेल्पफुल होगा, इसको ध्यान से समझना। Property of a gas, property of gases. सबसे पहले क्या है, इसके कुछ फिजिकल पॉइंट्स होते हैं जिसमें आता है volume, volume, the pressure, volume, the pressure, the temperature, temperature और इसका जो है टेम्परेचर और मास, टेम्परेचर और मास, और इसमें आप एक और चीज़ ऐड कर सकते हो डेंसिटी, उसकी डेंसिटी के ऊपर, ठीक है। अब हम इसको वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं वॉल्यूम की बात करती हूँ कि वॉल्यूम, द वॉल्यूम, क्योंकि आपको पता है कि जो गैसेस होती हैं ना तो इनका कोई डेफिनाइट शेप होता है, not definite shape, not definite shape, और ना ही इनका जो है नॉट फिक्स वॉल्यूम, मतलब फिक्स वॉल्यूम। कहने का मतलब है कि आप इसको जिसमें भी डालोगे, जैसे मान लो एक ये कंटेनर है मेरे पास और एक ये कंटेनर है, ठीक है, ये जो है टेन एम एल का कंटेनर है और ये भी जो है, ये जो है मान लो फाइव एम एल का कंटेनर है। मान लो आपने यहाँ पे कोई गैस डाल रखी है, ठीक है, टेन एम एल में, तो आप इस गैस को इस बॉक्स में भी डाल सकते हो, मतलब कंप्रेस कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि गैसेस जो है कंप्रेसिबल होती हैं। तो कहने का मतलब ये है मेरा कि जो स्पेस ऑक्यूपाई करेंगी गैस वो इक्वल होता है, यहाँ पे लिख लो स्पेस occupied by a gas, कोई भी गैस अगर स्पेस ऑक्यूपाई करती है वो इक्वल होता है volume of its container, volume of its container, volume of its container. इन क्वेश्चन का आपको जो है यूजफुल होंगे, जैसे आप न्यूमेरिकल करते हो तब आपको जो है ये यूजफुल होंगे, आप इसको ध्यान से देखना। एक और चीज इसमें मैं डिस्कस करूँगी आपके साथ। मान लो आपको दिया हो, मान लो मैं कहती हूँ कि मेरे पास यहाँ पे एक बॉक्स है, मैंने इसमें कोई गैस डाल रखी है और नीचे मैंने उसके मार्बल डाल रखे हैं, कोई सॉलिड, मतलब ये चीजें सॉलिड है, ओके, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसका जो है वॉल्यूम we ले लेती हूँ, ठीक है, ये पूरा कंटेनर का वॉल्यूम जो है, कंटेनर वॉल्यूम इज वी, और इतना वॉल्यूम, ये मार्बल का जो वॉल्यूम है एक्स है। अगर मैं आपको पूछूँ कि अब बताओ कि इसका वॉल्यूम कितना होगा, अब ये जो गैस इसमें डालोगे वो ये वाला वॉल्यूम ऑक्यूपाई नहीं करेगी क्योंकि यहाँ पे सॉलिड है, यहाँ पे सॉलिड है। कहने का मतलब है कि यहाँ पे अगर सॉलिड है तो गैस जो है, जो ये खाली जगह है यहाँ पे अपना जो है स्पेस बनाएगी इतने में। तो मतलब अगर मैं आपसे इसका पूछूँ तो इसका वॉल्यूम कितना होगा, आप क्या करोगे, टोटल वॉल्यूम में से, वॉल्यूम ऑफ कंटेनर में से, टोटल वॉल्यूम ऑफ कंटेनर में से, वॉल्यूम ऑफ कंटेनर में से माइनस करोगे वॉल्यूम ऑफ द मार्बल। ये आपको न्यूमेरिकल में हेल्पफुल होगा। वॉल्यूम ऑफ द मार्बल मतलब V माइनस एक्स, तो ये इसका वॉल्यूम बना V माइनस एक्स, मतलब इतना वॉल्यूम जो है ये वाला, ये वाला कितना है V माइनस एक्स। आपने ये चीजें ध्यान रखनी है, जब भी न्यूमेरिकल पढ़ो तो आप उसमें देख लेना कि अगर आपको कोई सॉलिड दिया हुआ है कि आधा कंटेनर सॉलिड से भरा हुआ है और बाकी जो है ओपन है, तो अब आपको अज्यूम करके चलना पड़ेगा कि वहाँ पे जो है आपको वॉल्यूम गिवन होगा कि सॉलिड का वॉल्यूम इतना है, कंटेनर का वॉल्यूम इतना है, तो अब स्पेस ऑक्यूपाई कितना होगा वो आपको बताना होगा अकॉर्डिंग टू कंडीशन, ठीक है। आ, ये जो है न्यूमेरिकल इसके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। अब देखो अगर मैं बात करती हूँ कि SI unit of, SI unit of volume of gas, volume of gas, ठीक है, इक्वल होता है मीटर क्यूब के। SI unit of volume of gas, जहाँ इसको क्यूबिक मीटर, अ, बोला जाता है या मीटर क्यूब बोला जाता है। अब देखो वन मीटर, वन मीटर क्यूब जो है वो इक्वल होता है थाउजेंड डेसीमीटर क्यूब के, जहाँ इसको आप लिख सकते हो थाउजेंड लीटर, ठीक है। और जहाँ one litre equal to thousand M L equal to thousand centimetre cube. Numerical में ज़्यादातर यही यूज होगा। ओके, <coughs> जहां आप उसको लीटर में कन्वर्ट कर सकते हो, जहां डेसीमीटर क्यूब में उसका जो है वॉल्यूम गिवन होता है। आप अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन करोगे आपको अपने आप समझ आएगा कि आप क्या कहना चाह रहे हो। अब देखो सेकंड है, मैं प्रेशर की बात करती हूँ। यहाँ पे लिखो द प्रेशर, द प्रेशर। अब देखो मान लो मेरे पास कोई ये कंटेनर है, हमने इसके अंदर जो है गैस फिल कर रखी है, तो गैस के मॉलिक्यूल जो है यहाँ पे भी टकराएंगे, इसके ऊपर भी प्रेशर बनाएंगे, इसके ऊपर भी प्रेशर बनाएंगे और ये भी प्रेशर, मतलब एक तरफ से ये एक फोर्स लगा रहे हैं वॉल के ऊपर, एक फोर्स लगा रहे हैं वॉल के ऊपर, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे एक फोर्स एक्ट करती है, जैसे मान लो जैसे, अ, हमारी जो प्लेनेट है, हमारा जो प्लेनेट है उसके अराउंड जो है एक थिक ब्लैंकेट है, थिक ब्लैंकेट ऑफ एयर, जिसको हम क्या बोलते हैं, एटमॉस्फेयर। क्या बोलते हैं, एटमॉस्फेयर। आपने देखा होगा जब बहुत तेज हवा चलती है तो वो प्रेशर बनाती है, ठीक है। तो मतलब जैसे आप साइकिल चला रहे हो तो हवा का प्रेशर इतना ज्यादा होता है कि आपसे साइकिल जो है अच्छे तरीके से नहीं चल पाती, तो आपको अपनी साइकिल रोकनी पड़ती है। तो कहने का मतलब है कि हवा जब बहुत तेज चलती है तो उसका एक प्रेशर बनता है, तो प्रेशर जो एग्जर्ट करेगी बाय एयर, लिखो pressure exert, pressure exerted, exert by air, इसके ऊपर जब surface of the earth, on the surface of earth, earth के ऊपर जब वो प्रेशर बनाती है तो उसको बोलते हैं एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेरिक फेरिक प्रेशर। तो क्या बोलते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो यहाँ पे जो हम प्रेशर यूज करेंगे वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर यूज करेंगे। वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है, वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है हम यूज करते हैं वो होता है one point zero one three two five into ten raise to power fifteen pascal. जहाँ तो हम ये यूज करते हैं, जहाँ हम इसको लिखते हैं one point zero, sorry one zero one three two five के पास्कल, जहाँ हम इसको ज़्यादातर यूज करते हैं three seven sixty M M of mercury, जहाँ हम यूज करते हैं सेवन सिक्सटी टॉर, मतलब जहाँ ये लिखा आ सकता है, जहाँ ये लिखा आएगा, ठीक है। तो हम जहाँ इसको यूज करते हैं seven sixty centimetre of mercury, of mercury. ये इस तरीके से इसके यूनिट जो है यूज किए जाते हैं। ज़्यादातर आपकी जो न्यूमेरिकल है आपको ज़्यादातर ये वाली फॉर्म में ज़्यादा दे रखा हो कि अगर आपको पूछे कि वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर किसके इक्वल होता है, तो you can say that 760 M M of mercury या 760 टॉर या 760 सेंटीमीटर ऑफ मर्क्यूरी, ठीक है। अब आगे चलते हैं, इसकी बात करते हैं कि यूनिट्स क्या होते हैं। कि हम प्रेशर की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे लिखो unit of pressure, unit of pressure. अब ऐसे देखो, मैंने आपको बोला था कि ये कोई कंटेनर है, तो कंटेनर के अंदर जो गैस डाल रखी है वो इसके ऊपर भी प्रेशर लगाएगी, वॉल के ऊपर, ये साइड वाली वॉल पे भी प्रेशर बनाएगी और नीचे वाली वॉल पे भी प्रेशर बनाएगी। मतलब ये तरह एक तरह की फोर्स होती है, पर यूनिट एरिया पे लगती है। तो प्रेशर का जो फॉर्मूला होता है फोर्स अपॉन एरिया। अब फोर्स के जो यूनिट होते हैं उसको हम न्यूटन से लिखते हैं और एरिया किसके इक्वल होता है, मीटर स्क्वायर। तो मतलब प्रेशर को जो है यूनिट ऑफ प्रेशर, प्रेशर के जो यूनिट होते हैं पास्कल, तो पास्कल से लिखा जाता है, ठीक है। Pascal equal to one newton square, मतलब one pascal equal to one newton per metre square. ये आप इसके यूनिट जो है यूज करोगे। ओके, होप सो आपको इतना क्लियर होगा। अब हम इसके बात करते हैं टेम्परेचर की। ओके, हम अब इसके टेम्परेचर की बात करेंगे। लिखो the temperature, third point is, third point is temperature. इसको टी से डिनोट किया जाता है। तो टेम्परेचर ऑफ गैस होता है कि वो होता है degree of hotness, degree of hotness, degree of hotness of gas. Okay, तो हम जो स्केल यूज करते हैं मोस्टली कॉमनली यूज जो स्केल होती है वो होती है सेल्सियस स्केल। कौन सी यूज करते हैं? सेल्सियस।
Okay, commonly use scale कौन सी है? Celsius scale. अब जो है इसके बारे में थोड़ा सा और डिटेल में जाऊंगी, क्योंकि आपको एक फॉर्मूला दूंगी, रिलेशनशिप, ये क्वेश्चन आता है आपको कि what is the relationship between, यहाँ पे लिखो relationship between Kelvin and degree Celsius, इन दोनों में रिलेशन बताओ, डिग्री सेल्सियस सेल्सियस इसको ऐसे लिखा जाता है, केल्विन को के से लिखते हैं, तो इनके दोनों के बीच में रिलेशन जो यूज होता है, केल्विन निकालना हो, अगर मान लो आपको टेम्परेचर सेल्सियस में गिवन है तो यहाँ पे जैसे आपको टेम्परेचर जो है सेल्सियस में गिवन है तो आपने केल्विन में जाना है, तो यहाँ पे टेम्परेचर सेल्सियस का पुट कर दो, आपके पास जो है आंसर आ जाएगा। और इसके साथ अगर मान लो आपको कई बार फ़ारेनहाइट में भी दिया होता है तो उसका फॉर्मूला है F minus thirty two upon nine C upon five, C upon five, ठीक है। ये सेल्सियस है, ये फ़ारेनहाइट है। पहले क्या करेंगे, अगर आपको फ़ारेनहाइट में दिया है तो यहाँ पे इसको सेल्सियस में कन्वर्ट कर दो, सेल्सियस को इसमें डालोगे तो आपको केल्विन मिल जाएगा, ठीक है। तो ये यूज करते हैं। जैसे मान लो मैं आपको एक छोटा सा न्यूमेरिकल कराती हूँ इसी के बेस पे। जैसे आपको लिखा है फॉर एग्जाम्पल लिखो convert 273 kelvin to 0 degree Celsius, 0 degree Celsius, ठीक है। 273 केल्विन टू 0 डिग्री सेल्सियस, तो मतलब आपके पास 273 केल्विन इक्वल टू, क्योंकि टू जीरो डिग्री सेल्सियस, तो यहाँ पे 273 minus 273 equal to 0 degree Celsius. अगर आपको दिया है minus twenty seven degree Celsius to K, ठीक है, टू के, तो कैसे करेंगे सेल्सियस, ये देखो आपके पास जो फॉर्मूला है हम इसको यूज करेंगे। यहाँ पे आपके पास आपने के में जाना है, minus twenty degree, twenty seven degree Celsius, तो कहने का मतलब है कि यहाँ पे माइनस, यहाँ पे पुट करो, यहाँ पे कितना आएगा minus twenty seven degree Celsius equal to minus twenty seven plus two seventy three, तो आपके पास आ जाएगा टू फोर्टी सिक्स केल्विन। तो ये आपका जो है आंसर बनेगा, ठीक है। एक और करती हूँ, ध्यान से देखना। अगर आपको दिया है twenty seven degree Celsius to kelvin, तो क्या करेंगे, 27 डिग्री सेल्सियस गिवन है, आप इसको केल्विन में जाना है तो 27 प्लस 273 कर दो, आपके पास आंसर आ जाएगा 300 केल्विन। ठीक है, 300 केल्विन। ये एक छोटे-छोटे न्यूमेरिकल हैं जो मोस्टली पूछे जाते हैं। एक और बता देती हूँ, इसमें आप लिख सकते हो, साथ में एक क्वेश्चन करा देती हूँ। आप लिखो कि freezing point, freezing point of water on Kelvin scale, Kelvin scale पे फ्रीजिंग पॉइंट जो है क्या होता है, तो वहाँ पे जो आएगा वो होता है 0 degree Celsius. Freezing point of water on Kelvin scale, this is a 0 degree Celsius. अगर केल्विन में जाना है तो 0 प्लस 273 केल्विन, तो ये आ जाएगा 273 केल्विन। अगर आपको पूछा जाता है कि name the, name two, name two mono atomic gases, दो गैसेस के बारे में बताओ, तो आप एक लिखोगे helium, answer is helium and neon. Okay, एक तो आपको क्वेश्चन ये पूछा जाता है। फिर आपको पूछा जाता है कि आप जो है प्रेशर ऑफ गैस, जो प्रेशर है गैसेस का, प्रेशर ऑफ गैसेस को कैसे मेजर करते हो, ठीक है। इसके लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है उसको बोलते हैं मैनोमीटर। तो कौन सा बोला जाता है, मैनोमीटर। आपको क्वेश्चन आ जाता है कि प्रेशर ऑफ गैसेस को किस इंस्ट्रूमेंट से मेजर किया जाता है, दिस इज ए मैनोमीटर। और अगर आपको पूछा जाए कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर को, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को किस इंस्ट्रूमेंट से आप मेजर करोगे, तो you can say that barometer. वहाँ पे बैरोमीटर जो है यूज किया जाता है। ये छोटे-छोटे न्यूमेरिकल्स हैं जो मोस्टली आपको पूछे जाते हैं, ठीक है। एक मैं आपको और लिखवा देती हूँ, लिखो स्टैंडर्ड जो है, what is the value of, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, what is the value of, आप इसके अगर नोट्स साथ-साथ बनाओगे तो आपको जो है दिक्कत नहीं आएगी और समझने में भी आसानी होगी। Standard temperature in 0 degree Celsius पे और केल्विन पे, ठीक है। और एक क्वेश्चन आपको पूछा जाता है स्टैंडर्ड प्रेशर।
Standard pressure in one atmospheric, ठीक है, और second mm of mercury. Okay, अब देखो पहले हम इसकी बात करते हैं, फर्स्ट पार्ट का आंसर लिखते हैं, standard temperature in a zero degree Celsius, ठीक है, इन ए डिग्री सेल्सियस पे पूछा है तो ये आएगा जीरो डिग्री सेल्सियस। अगर सेकंड जो है केल्विन में पूछा है तो 273 प्लस जीरो करेंगे तो 273 केल्विन, ये आपको आंसर मिल जाएगा। अगर आपको पूछा है स्टैंडर्ड प्रेशर इन एटमॉस्फेरिक, ठीक है, वन एटमॉस्फेयर, तो यहाँ पे इसका लिखेंगे वन एटमॉस्फेयर, ठीक है, और सेकंड जो है एम एम मर्क्यूरी, कितना standard pressure in one atmospheric pressure, तो यहाँ पे लिखेंगे हम 760 M M M M of mercury. ये आपके कुछ क्वेश्चंस हैं जो पूछे जाते हैं, ठीक है। अब एक और है इसमें जो हम डिस्कस करेंगे, प्रेशर भी डिस्कस कर लिया आपने, टेम्परेचर भी डिस्कस कर लिया। अब जो है इसमें एक और पूछा जाता है कि डेंसिटी ऑफ ए गैस, इसकी density of gas, density of gas, तो ये होता है mass per unit volume, mass per unit volume, ठीक है, mass per unit volume, sorry. इसमें है कि अगर आप प्रेशर को इंक्रीज करते हो, अगर प्रेशर बढ़ाते हो, ठीक है, तो वॉल्यूम जो है डिक्रीज करेगा। मतलब मान लो मेरे पास ये कंटेनर है, मैंने यहाँ पे पिस्टन लगा रखा है, ये कोई पिस्टन है, ठीक है, फॉर एग्जांपल ये पिस्टन, ठीक है, यहाँ पे वॉल्यूम जो है मान लो ये टू एम एल का है, मैंने जो है प्रेशर जो है इंक्रीज कर दिया, मैंने इसके ऊपर प्रेशर लगाना, तो ये जो है ये कंटेनर जो टू एम एल का था वॉल्यूम, ये जो आ, ये पिस्टन नीचे आ जाएगा, वॉल्यूम डिक्रीज हो गया, हो सकता है कि वो ये पिस्टन जो है नीचे ले आए। तो कहने का मतलब मैंने प्रेशर को इंक्रीज किया तो वॉल्यूम जो है डिक्रीज कर गया। अगर मैं प्रेशर को कम कर देती हूँ, ठीक है, अगर मैं डिक्रीज करती हूँ, मान लो मैं प्रेशर कम लगाती हूँ, तो हम पहले वाली स्टेज पे पहुंच जाएंगे। तो वॉल्यूम जो है अगर प्रेशर डिक्रीज करेंगे तो वॉल्यूम जो है इंक्रीज होगा। तो कहने का मतलब है कि at constant temperature at constant temperature. ये कंडीशन है आपके पास कि कांस्टेंट टेम्परेचर पे जो डेंसिटी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है इसके प्रेशर के, ठीक है। This is called pressure. Okay, अब इसमें जो है एक और बताऊंगी जो न्यूमेरिकल के रिलेटेड है, आपको जो है क्वेश्चन पूछा जाता है, आपकी बुक में 7.5 है कि pressure and volume relationship in gases. Gases मतलब कहने का, मान लो हमने जो है एक 10 एम एल की सिरिंज ली, ठीक है, मेरी, मैंने कल भी आपको बोला था मेरी ड्राइंग पे मत जाना, मैं अपनी तरफ से ट्राई करूंगी कि सही बने, बट अगर नहीं बनता तो दिल पे नहीं लेना, ठीक है। ये हमने कोई सिरिंज ली, इसके ऊपर हमने कोई वेट रख दिया, छोटे छोटे यहाँ पे वेट रख दिए, दिस इज ए वेट, ठीक है। और ये जो है ये क्या है, पिस्टन, पिस्टन, ठीक है। यहाँ पे एयर है, यहाँ पे क्या है, एयर, ठीक है, एयर, पिस्टन, और ये क्या है, वेट। अब देखो हमने इसके ऊपर वेट रख दिया तो ये पिस्टन नीचे ही रहेगा। अगर मैं वन बाय वन वेट हटाऊंगी तो ये पिस्टन ऊपर आ जाएगा। तो कहने का मतलब देखो हमने इसके ऊपर प्रेशर अप्लाई किया हुआ है, प्रेशर को क्या किया हुआ है, इंक्रीज किया हुआ है, मतलब यहाँ पे वेट रख दिया, प्रेशर इंक्रीज हो गया, वॉल्यूम जो है डिक्रीज हो जाएगा, वॉल्यूम डिक्रीज हो जाएगा। अगर मैं वन बाय वन इन वेट को हटा देती हूँ तो ये पिस्टन ऊपर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कहने का मतलब जब पिस्टन ऊपर आएगा तो वॉल्यूम जो है इंक्रीज करेगा। मतलब प्रेशर को, प्रेशर जब डिक्रीज करोगे, यहाँ पे हमने प्रेशर, प्रेशर इंक्रीज किया था तो वॉल्यूम डिक्रीज किया था, अगर मैं प्रेशर को डिक्रीज करती हूँ तो वॉल्यूम जो है इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। तो कंक्लूजन जो निकलेगा इससे, कंक्लूजन ये निकला, आप अपनी बुक से रीड कर सकते हो, यही लिखा हुआ है, प्रेशर जो है इंक्रीज करेगा at constant temperature, at constant temperature, pressure अगर कांस्टेंट टेम्परेचर पे इंक्रीज कर रहा है तो दैट मीन वॉल्यूम जो है डिक्रीज करेगा।
वॉल्यूम डिक्रीज करेगा। ये पहला कंक्लूजन है, ठीक है। अब देखो अगर कोई वॉल्यूम फिक्स है, volume of a fix mass, mass of a gas, कोई गैस ले रखी है उसका फिक्स वॉल्यूम है एट कांस्टेंट टेम्परेचर के ऊपर, कांस्टेंट टेम्परेचर पे अगर आप कांस्टेंट टेम्परेचर उसका डिक्रीज करते हो, ठीक है, टेम्परेचर को आपने डिक्रीज कर दिया तो प्रेशर जो है इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। अगर आप देखो ये टेम्परेचर, अगर टेम्परेचर को आपने डिक्रीज किया एट ए कांस्टेंट टेम्परेचर पे तो प्रेशर इंक्रीज होगा। अगर आप जो है यहाँ पे प्रेशर जो है डिक्रीज कर देते हो तो टेम्परेचर जो है, टेम्परेचर जो है इंक्रीज। ओके, ये तो आपने पहले भी पढ़ा है, इसका कंक्लूजन ये निकला। अब देखो जो मेन, अब न्यूमेरिकल की बात करेंगे, न्यूमेरिकल मैं अगली क्लास में डिस्कस करूँगी, वन बाय वन कराऊँगी, लेकिन आपको जो है कुछ बेसिक बताती हूँ। सबसे पहले है कि बॉयल लॉ किस रिलेशनशिप के ऊपर है, बॉयल में लॉ में जो रिलेशनशिप है किसके बारे में पढ़ते हैं boyle's law में। ये क्वेश्चन कई बच्चों को पता होते होते भी नहीं पता होता क्योंकि वो गलत लिखाते हैं। तो boyle's law का जो रिलेशनशिप है किसके बीच में है, रिलेशनशिप, रिलेशनशिप बिटवीन है प्रेशर और वॉल्यूम के ऊपर, प्रेशर एंड वॉल्यूम। हमने पढ़ा था, मैं आपको बताती हूँ कैसे। हमने पढ़ा था कि गैसेस जो है प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर के ऊपर होती है। मान लो हमने टेम्परेचर को कांस्टेंट रख दिया, टेम्परेचर जो है अगर कांस्टेंट रख दिया, अब ये दोनों चीजें वर्क करेंगी। अगर प्रेशर इंक्रीज करेंगे, प्रेशर बढ़ा देंगे, प्रेशर को इंक्रीज कर दिया तो वॉल्यूम जो है डिक्रीज करेगा। अगर प्रेशर को कम कर दिया तो वॉल्यूम जो है, सॉरी एक मिनट दोबारा, प्रेशर इंक्रीज करेंगे तो वॉल्यूम डिक्रीज, तो वॉल्यूम जो है, जैसे सिंपल सा एग्जांपल है, मैं आपको समझाती हूँ इसको सिंपल वे में। मान लो एक टीचर है, टीचर है कोई, बच्चों के ऊपर प्रेशर बनाता है, प्रेशर इंक्रीज कर देता है कि पढ़ो पढ़ो पढ़ो, हर टाइम जो है बच्चों के ऊपर प्रेशर कि मैं आपसे ये करूँगा। कुछ बच्चे प्रेशर झेल जाते हैं, ठीक है। अगर प्रेशर जो झेल गए, ठीक है, तो जो झेलेंगे वो वॉल्यूम कुछ ही होगा। मतलब मान लो अगर क्लास में 25 बच्चे हैं, मान लो टीचर ने ऊपर बच्चों के ऊपर प्रेशर लगाना शुरू किया कि रोज सुनूँगा, टेस्ट लूँगा, तो जो बच्चे अच्छी तरह पार्टिसिपेट करेगा करेंगे तो मतलब वो हो सकता है कि वॉल्यूम उनका डिक्रीज हो जाए, वो बच्चे सिर्फ दस ही हों, ठीक है। अगर मान लो टीचर प्रेशर को कम कर देता है, प्रेशर नहीं लगाता, किसी भी बच्चे को प्रेशराइज नहीं करता, तो हो सकता है वो बच्चे जो हैं सारे उस टीचर के ऊपर, टीचर के साथ वर्क करें, तो वॉल्यूम इंक्रीज हो जाए। तो कहने का मतलब है किसी के ऊपर प्रेशर नहीं करना चाहिए, प्रेशराइज नहीं करना चाहिए, ठीक है, मतलब लाइफ में किसी को प्रेशराइज नहीं करना चाहिए। लेकिन गैसेस में ऐसे होता है कि अगर आप प्रेशर को इंक्रीज करोगे तो वॉल्यूम डिक्रीज करता है, अगर प्रेशर डिक्रीज करते हो तो वॉल्यूम जो है इंक्रीज करता है। होप सो आपको इतना समझ आया होगा। अब देखो जो हमने बोला इसमें जो हम पढ़ेंगे अब इसके बारे में कि सिक्सटी सिक्सटी टू में जो एक्सपेरिमेंट हो रहा था उस टाइम, ठीक है, तो वो उन्होंने क्या किया, मान लो एक कंटेनर है हमारे पास, यहाँ पे आपने कोई ड्राई गैस जो है डाली हुई है, इसका वॉल्यूम फिक्स है, ओके, ड्राई गैस है, वॉल्यूम फिक्स है, ठीक है। तो अगर मैं इसका जो वॉल्यूम है आधा कर देती हूँ, अगर मैं इसका ऐसे, अगर मैं इसका वॉल्यूम आधा कर देती हूँ, ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि प्रेशर जो है डायरेक्ट इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वॉल्यूम के, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वॉल्यूम के, के कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैंने यहाँ पे, जहाँ तो आप इसको कर सकते हो कि प्रेशर जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वन अपॉन वी के ऊपर। अगर मैंने वॉल्यूम को डबल कर दिया, ठीक है, अगर मैं वॉल्यूम को, वॉल्यूम को डबल कर देती हूँ, वॉल्यूम बढ़ा दिया, मतलब पहले अगर मान लो, अ, अगर मान लो ये वॉल्यूम पहले ये था, फिर मैंने वॉल्यूम को बढ़ा दिया, ये वॉल्यूम दूसरा है, वॉल्यूम एक वॉल्यूम we one था, एक वॉल्यूम we to था, इसके ऊपर प्रेशर था पी वन और इसके ऊपर प्रेशर क्या बन जाएगा पी टू, ठीक है। मतलब यहाँ पे अगर देखा जाए तो आप देखोगे कि अगर ये बढ़ेगा, ठीक है, प्रेशर जो अगर वॉल्यूम का चेंज होगा तो प्रेशर पे असर आता है, अगर वॉल्यूम यहाँ पे अगर आप बढ़ाओगे तो यहाँ पे प्रेशर पे फर्क आएगा। मतलब यहाँ पे कह सकते हो, जैसे मैं इसको एक्सप्लेन कर सकती हूँ, जैसे मान लो मैंने क्या किया कि इस कंटेनर के बीच में ड्राई गैस थी, उसका फिक्स वॉल्यूम था, ठीक है, तो मैंने वॉल्यूम को, volume of a fix mass of dry gas decrease by half, तो मैंने अगर उसको आधा कर दिया, आधा कर दिया तो प्रेशर जो है डबल हो जाएगा।
प्रेशर जो है डबल हो जाएगा। अगर मान लो मैंने ये लिया, अब यहाँ पे प्रेशर जो है आधा रह जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे प्रेशर कम होगा, यहाँ पे प्रेशर जो है ज्यादा होगा। तो मतलब कहने का कि हमारे पास फॉर्मूला है pressure directly proportional to the, sorry directly नहीं कहोगे, inversely, pressure inversely proportional to the one upon V, और वी को भी हम ऐसे लिख सकते हैं, ये वी को इधर शिफ्ट कर दो पी को, तो मतलब अगर प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर जो है आधा रह गया, ये देखो अगर प्रेशर जो है यहाँ पे आधा रह जाता है, ठीक है, तो वॉल्यूम जो है इंक्रीज करेगा। तो इसी ये जो है आपके पास बनता है boyle's law. इनका जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन जो है ये कहता है हमें कि यहाँ पे वॉल्यूम जो है वो डायरेक्टली प्रपोर्श इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है P1 के, ठीक है। तो हम इसको लिखेंगे V1 equal to, ये कौन, इसको प्रोपोर्शनल को खत्म करेंगे, यहाँ पे आया के पी वन। अब इसको अगर मैं उधर ले जाती हूँ, product of pressure and volume equal to the constant, equal to the constant. अब इसका जो दूसरा, इसका जो न्यूमेरिकल वैल्यू का बनेगा P1 equal to P1, P2 equal to V2 equal to constant. ये रिलेशन है boyle's law का, ठीक है। This is a K is a constant, K जो है चेंज नहीं होगा, ठीक है, के जो है चेंज नहीं होगा। अब मैं आपको इसकी जो है ग्राफिकल प्रेजेंटेशन कराती हूँ, graphical, graphical verification of Boyle's law, of Boyle's law, ठीक है। इसमें कुछ ग्राफ हैं, जैसे मान लो हमने लिखा यहाँ पे ग्राफ बनाया, ये हमारी वाई एक्सिस है फर्स्ट ग्राफ इसका, और ये इसकी जो है X axis, okay, X axis है। तो यहाँ पे मैं लूँगी वॉल्यूम, वॉल्यूम, ठीक है, और यहाँ पे हम लेंगे प्रेशर, ठीक है, प्रेशर। अब देखो अगर मैं कहती हूँ कि यहाँ पे मार्क करो वन, वन, टी और एक, तो इस वाला अगर वॉल्यूम, वॉल्यूम जो है वॉल्यूम वर्सेस किसके, वन अपॉन पी के, या पी वर्सेस हो वन अपॉन we के, तो ये हमेशा स्ट्रेट लाइन ग्राफ बनेगा। कैसे? अगर यहाँ पे जो है प्रेशर जो है वन है, मान लो हमने लिखा ये है हमारे पास, ठीक है, तो यहाँ पे हमने लिखा वन अपॉन वन, ये जो है यहाँ पे वन आ गया, अगर हमने जो है वॉल्यूम बढ़ाया, यहाँ पे वन टू थ्री और फोर, इस तरह इसका करोगे, ठीक है। अगर इसका कहने का मतलब क्या है, अगर आप वॉल्यूम चार करते हो, ठीक है, प्रेशर जो है यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे वॉल्यूम जो है इसका चार है, ठीक है, वॉल्यूम चार है, तो ये प्रेशर इसका कितना है वन बाय फोर्थ, प्रेशर कितना है वन बाय फोर्थ। अगर यहाँ पे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग करना है, ओके। सेकंड आपके पास जो ग्राफ आता है, अगर आपके पास ये ग्राफ है, ये ग्राफ है, ये आता है वी, वी जो है वी और पी के बीच में, ठीक है, इसको हाइपरबोलिक कर्व बोलते हैं, हाइपरबोलिक कर्व होती है। तो ये जो कर्व है इस तरीके से बनती है, ये कर्व जो है हाइपरबोला, तो हाइपरबोला से लिया हुआ है, y square equal to four a x, ये इक्वेशन होती है हाइपरबोला की, इसकी कर्व ऐसे बनती है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे अगर ये लेती हूँ चार चार, यहाँ पे वन और फोर, ठीक है, यहाँ पे बनाओ वन टू थ्री और फोर, ठीक है। अब देखो यहाँ पे और यहाँ पे टेम्परेचर, क्योंकि boyle's law कर रहे हैं, boyle's law में टेम्परेचर जो है कांस्टेंट रहता है। अगर आपको क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि boyle law में टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है कि वेरी करता है, तो boyle's law में टेम्परेचर जो है कांस्टेंट रहेगा और रिलेशन किसके बीच में, प्रेशर और वॉल्यूम के बीच में रिलेशन। Boyle's law में रिलेशन ऑलवेज मेजर, जो रिलेशनशिप बनता है पी और वी के बीच में बनता है, ओके। तो यहाँ पे ये देखो, ये डायग्राम बनाया मैंने, आपकी बुक में सेम बना हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हो, ठीक है। ये टू, अब देखो यहाँ पे इसको, इस ग्राफ को पढ़ो ध्यान से। अब यहाँ पे दिया है ये प्रेशर है, ये प्रेशर है नीचे। अब देखो प्रेशर अगर मैंने इंक्रीज कर दिया, प्रेशर मेरा फोर है तो आप इसका वॉल्यूम देखो कितना है, वन, मतलब प्रेशर मैंने बढ़ा दिया, यहाँ से प्रेशर को इंक्रीज किया, वॉल्यूम कम रह गया, डिक्रीज हो गया। अब देखो अगर मैं इस ग्राफ को पढ़ती हूँ, यहाँ पे टू है, टू है, प्रेशर कम किया, फोर से हमने कम किया तो वॉल्यूम इसका कितना बना, टू। अगर मैं प्रेशर और भी कम करती हूँ तो आप देखो वॉल्यूम कितना बन रहा है। इस तरह के ग्राफ को हम बोलते हैं आइसोथर्म। इस तरह के ग्राफ को क्या बोलते हैं, जो कर्व बनाता है इसको बोलते हैं आइसो, आइसोथर्म, ठीक है। मतलब ये कांस्टेंट टेम्परेचर रहेगा, meaning at a constant temperature. Iso, at isotherm मतलब at constant temperature, constant temperature. अब देखो एक और इसका ग्राफ है, एक है पीवी वर्सेस पी। अब हमने boyle's law में ये पढ़ा है, यहाँ पे पहले पॉइंट्स बना लेते हैं, वन और फोर, और यहाँ पे वन टू और फोर। हमने boyle's law में पढ़ा है कि पीवी इक्वल टू कांस्टेंट, ठीक है। हमने यहाँ पे वॉल्यूम, ये पीवी लिया, product of pressure and volume, क्योंकि डेफिनेशन भी यही कहती है कि यहाँ पे कि हम इसको इस तरह भी लिख सकते हैं कि product of volume and pressure of a given mass of dry gas at constant temperature is a constant. तो मतलब पीवी इक्वल टू कांस्टेंट के इक्वल है, ठीक है, के के इक्वल है कांस्टेंट। अगर मान लो मैं प्रेशर वन करती हूँ तो ये टू पे रहता है। अगर मैं प्रेशर बढ़ाती हूँ, यहाँ पे प्रेशर हो सकता है, वॉल्यूम दोनों ले सकते हो, ठीक है, पी से भी कर सकते हो और वी से भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने प्रेशर डबल किया तो यहाँ पे ये जो है यही रहेगा, थर्ड इस पे भी ये रहेगा, फोर्थ पे भी ये रहेगा। क्यों रहा? क्योंकि हमें ने डेफिनेशन में पढ़ा है कि अगर हम प्रेशर या वॉल्यूम इंक्रीज कर भी देते हैं तो उसकी वैल्यू जो है कांस्टेंट रहती है। ये boyle's law कहता है, ठीक है। मतलब शॉर्ट में बता देती हूँ, अभी जो, अभी तक जो हमने पढ़ा इसमें कुछ भी नहीं करना, बिल्कुल इजी है। शॉर्ट वे में समरी ये निकली, शॉर्ट वे में कि जो boyle's law ने बोला कि कांस्टेंट टेम्परेचर रखो, कांस्टेंट टेम्परेचर रखो, ठीक है। अगर तुम प्रेशर को इंक्रीज करोगे तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा, अगर प्रेशर डिक्रीज करोगे तो वॉल्यूम इंक्रीज। एक तो ये बोला, ठीक है। और उन्होंने ये तो थी उसकी वेरिएशन। ग्राफ में फर्स्ट वाले ग्राफ में क्या बोला कि जब हम ग्राफ जो है P versus मतलब V, क्योंकि V जो है डायरेक्ट इनवर्सली प्रोपोर्शनल है यहाँ पे P के। अगर मैं प्रेशर को डबल कर देती हूँ, प्रेशर प्रेशर को अगर मैं डबल करती हूँ, यहाँ पे डबल कर दिया प्रेशर, प्रेशर डबल कर दिया, वॉल्यूम डिक्रीज करेगा, वॉल्यूम क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। लेकिन जो हम यहाँ पे ग्राफ बनाएंगे, तीन तरह के ग्राफ वर्क करते हैं, एक तो वन अपॉन पी के बीच में है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैंने प्रेशर जो है यहाँ पे, यहाँ पे वन टू थ्री और फोर, वन और फोर, तो यहाँ पे ये जो है जब भी V versus inversely proportional to P बने या P inversely proportional to V, आपको पूछा जाए कि यहाँ पे ग्राफ किस टाइप का बनेगा, always form a straight line graph, always form a straight line graph. अगर आपको पूछा जाता है कि ये वाला ग्राफ कौन सा है, इसको रेक्टेंगुलर ग्राफ भी बोलते हैं, this is a hyperbolic, hyperbolic curve, this is a hyperbolic curve. तो इसका जो है ये आइसोथर्मिक भी बोला जाता है, कांस्टेंट टेम्परेचर रहेगा, प्रेशर और वॉल्यूम जो है चेंज करेगा। थर्ड ग्राफ हमने पूछा कि अगर हम यहाँ पे पीवी लेते हैं, product of pressure and volume, तो अगर यहाँ पे प्रेशर ले ले जहाँ वॉल्यूम ले ले, तो इस केस में कांस्टेंट रहेगा ग्राफ। Boyle's Law जो है वो वेरीफाई करता है, Boyle's Law इसको वेरीफाई करता है। होप सो आपको इतना समझ आया होगा। अभी मैंने कुछ आपको क्वेश्चन भी साथ साथ लिखवा दिए, ठीक है। अगर आप इसको ध्यान से पढ़ोगे आपको जो है काफी कुछ समझ आएगा, ठीक है। अगर आप इसको ध्यान से पढ़ोगे, आपकी बुक खोल के पढ़ना, आप अपने नोट्स बनाओ। अगर नहीं समझ आएगा तो जब मैं नेक्स्ट क्लास में एक छोटा सा टॉपिक बचा है न्यूमेरिकल वाला, वो मैं साथ के साथ न्यूमेरिकल के पहले डिस्कस करूंगी। तो थर्ड पार्ट जो है आपको भी मिल जाएगा, तब तक आप इसको स्टडी करो, ध्यान से पढ़ो। अगर नहीं समझ आएगा तो अगर नेक्स्ट क्लास में ग्राफ से दोबारा से शुरू करेंगे, ठीक है। Thank you for watching.